पाकिस्तान। हानम, तुम्हें खाला साईं बुला रही हैं जनान खाने के पिछले हिस्से में। मामा साईं? हानम अपने लैपटॉप पर काम करती चौंकी। हम्म, खाला साईं। अच्छा चलो। हानम लैपटॉप बंद करके सोनिया के साथ जनान खाने की तरफ बढ़ी। जब उस तरफ हाथ में बड़ा सा फ्रेम पकड़े कुर्सी पर खड़ी सनम तस्वीर दीवार पर लगाने की कोशिश कर रही थी। ध्यान से सनम, गिर जाओगी। हानम ने उसके लड़खड़ाते पाँव देखकर उसके पास आकर कहा। आह! एकदम से सनम का पाँव फिसला। हानम ने उसे सहारा दिया। इसी असना में सनम के हाथ में पकड़ा वो फ्रेम ज़मीन पर गिरकर चकनाचूर हुआ। छन्नाके की आवाज़ पर अलीना भी उसकी तरफ आ गई। सनम ने हानम का हाथ ज़ोर से झटक कर फ्रेम सीधा किया, जिसका शीशा टूट चुका था, मगर हानम की नज़रें तो तस्वीर पर ही ठहरी हुई थीं। सरजावी, उसके लबों से बेआवाज़ सरगोशी निकली। ये आपने जानबूझकर किया है ना हानम अदी? आपसे हमारी खुशी क्यों नहीं देखी जाती? पहले ही आपकी वजह से जावियार अदा साईं से आगा साईं ने सब ताल्लुक तोड़ लिए हैं। अब आपसे उनकी एक तस्वीर भी नहीं बर्दाश्त हो रही। सनम नम आंखों से फ्रेम को पकड़े हानम पर चीखी। बस करो सनम, किस तरह बात कर रही हो तुम? हानम बड़ी है तुमसे। बड़ी है तो क्या अलीना बीबी, ये घर सिर्फ इसी का है या आगा साईं की चहीती होने का शर्फ इसी के पास है? अब हम अपनी मर्जी से कुछ भी नहीं कर सकते यहाँ। सोनिया ने भी कोई कसर नहीं छोड़ी। अच्छा, अपनी मर्जी से ये तस्वीर लगाओगे? हालांकि तुम लोग अच्छे से जानते हो आगा साईं ने सख्ती से मना किया है। और सनम तुम तुमसे मुझे ये उम्मीद नहीं थी। अलीना उसे तासुब से देखकर हानिम की तरफ बढ़ी, जिसकी नज़रें अभी भी तस्वीर पर थीं। हानम, हानम, हाँ हाँ अलीना, तुम ठीक हो? मुझे क्या होना है, मैं ठीक हूँ। और ठीक कहा उन्होंने, यह हवेली इन लोगों की भी तो है। तुम लोग जो चाहे करो, मगर अपने रहमो करम पर। मैं नूरा को भेजती हूँ, वो इस तस्वीर को साफ करके कूड़े में, मतलब उसकी असली जगह पर ठिकाने लगा आएगी। हानिम की यही बात बहुत अच्छी थी। वो ज़्यादा बातों को दिल पर नहीं लेती थी और मुश्किल में अपने हवास नहीं खोती थी। आंसा बेगम नमाज पढ़कर अपने बेड पर बैठी तस्बीह कर रही थी, जब शाइस्ता बेगम उधर ही चली आई। शाइस्ता दी साईं, आंसा बेगम चौंक कर खड़ी हुई। बैठो बैठो आंसा, तुमसे कोई खिदमत नहीं करवाने आई मैं। शाइस्ता बेगम गरूर के साथ अपनी टांग पर टांग चढ़ाए आंसा बेगम के सामने सोफे पर बैठ गई। क्यों आई हैं आप यहाँ? आंसा बेगम का लहजा सख्त हुआ। अरे मेरी छोटी, तुमसे रिश्ता जोड़ने आई हूँ। रिश्ता? कैसा रिश्ता? माथे पर बल नमूदार हुए। अरे तुम्हारे साहिर के लिए अपनी सोनिया का रिश्ता, आखिर कौन मुंह लगाएगा तुम्हारे बेटे को? ये तो मैं तुम्हारी बहन हूँ, तुम पर एहसान कर रही हूँ। मत करें मुझ पर और मेरे बेटे पर एहसान। अच्छा तो फिर कौन करेगा साहिर से शादी, जबकि सब जानते हैं कि उसकी माँ कैसी है। मगर हकीकत तो कुछ और है शाइस्ता साईं, और आप बहुत अच्छे से वाकिफ़ हैं हकीकत से, और इस बात से कि हकीकत में कौन पाक दामन है और कौन दागदार। हाँ मेरी छोटी, मुझे अच्छे से याद है वो दिन जब तुम रात के पहर छत पर आई थी और मुझे हम्माद के साथ देखकर चीखी थी। मगर क्या ज़रूरत थी तुम्हें चीख मारने की, फंस गई ना तुम खुद ही।
खैर, जितना मैंने कहा है उतना करो। साहिर और सोनिया का रिश्ता तय करने आई हूँ मैं, मगर मैं ऐसा नहीं करूँगी। करना तो मैं भी नहीं चाहती मेरी छोटी, मगर वो क्या है ना, सोनिया की मत मारी गई है, उसे साहिर चाहिए। मेरा बेटा चाहिए या उसकी दौलत? कैसी बातें कर रही हो? जब साहिर उसका हो गया तो दौलत भी उसी की होगी ना। मेरी तरफ से साफ इनकार है, जा सकती हैं आप। अच्छा, तुम शायद अपनी बहन को अभी जानती नहीं हो आंसा। अगर बरसों पहले तुम्हें बदनाम करके हवेली से निकलवा सकती हूँ तो अभी भी मुझे ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा। साथ साथ ख़ानदान के हर बच्चे को तुम्हारी करतूत बताऊंगी। अच्छे से सोच लो फिर। अल्लाह साईं के अजाब से डरें। उसने आपकी रस्सी दराज की है तो उसका मतलब ये नहीं है कि कुछ भी कर गुजरेंगी आप। जिस दिन रस्सी खींची गई ना, रूह तड़प उठेगी आपकी। जाओ जाओ, तुम्हारी बददुआओं से कुछ नहीं होगा मुझे। शाइस्ता बेगम मुंह फाड़ कर वहाँ से चली गई। हेलो बाबा जी, कब तक आ रहे हैं आप? अबरार फ़ोन पर मौजूद अशरफ साहब से बोला था। बस बेटा, स्टे के लिए फ़्लाइट कुवैत में रुकी है, यहाँ से पाकिस्तान की फ़्लाइट लेनी है, फिर तुम्हें फ़ोन करूँगा, मुझे हवेली ले जाना। ओके ठीक है बाबा, आप अपना ख्याल रखिएगा। रात हो गई है, साहिर साईं अभी तक नहीं आए। हानम लॉन में मुसलसल साहिर के इंतज़ार में चक्कर काट रही थी जब उसकी नज़र हवेली की छत पर पड़ी। तुम यहाँ क्या कर रहे हो? मैंने मना किया था ना कि अब मुझसे राब्ता मत करना। हवेली का एड्रेस तुम्हें किसने दिया? एक निस्वानी सरगोशी छत पर गूंजी जो मुकाबिल को डांट रही थी। तुम तुम कैसे मुझसे राब्ता ख़त्म कर सकती हो? देखो यहाँ से निकल जाओ इससे पहले कि कोई ऊपर आ जाए। मैं कैसे चला जाऊँ? पहले तुम वादा करो अपने घर वालों से हमारे रिश्ते की बात करोगी। मैं कैसे बात करूँ? मेरा रिश्ता तय हो गया है। क्या मतलब रिश्ता तय हो गया है? और मैं मैं कहाँ गया? देखो ये मेरे घर वालों का फ़ैसला है। अच्छा, और जो तुम मुझसे ढेरों गिफ्ट्स लेती थी तब कहाँ गए थे घर वाले? मुकाबिल ने उसे कंधे से पकड़कर झिझोड़ा। जब दोनों को अपने पीछे से किसी की आहट की आवाज़ आई तो दोनों ही चौंक कर मुड़े थे। सनम, सोनिया आदि साईं। सनम ने अपने दोनों हाथ अपने मुंह पर रख लिए। उसे यकीन नहीं आ रहा था कि सोनिया इस तरह हवेली में किसी लड़के से भी मिल सकती है। ये ये आप देखो सनम, चुप कर जाओ, ये बात इधर ही ख़त्म कर दो। म, आप और तुम जाओ यहाँ से। सोनिया ने अजीम को धक्का दिया था। सनम मेरी बहन, देखो ये बात किसी को मत बताना, मैंने भी तो तुम्हारी साहिर वाली बात छुपाई है ना सबसे। सोनिया किसी तरीके सनम को काबू करना चाह रही थी, मगर सोनिया आदि साईं, ये लड़का, ये ये मैं मैं इसे नहीं जानती सनम, यही मेरे पीछे पड़ा हुआ था, अब हवेली आ गया। सनम मैं सच, वाह वाह क्या कहने तुम्हारे सोनिया साईं। इतने में हानिम ज़ोर ज़ोर से तालियां बजाती वहाँ पर आई। तुमने तो घर पर ही बुला लिया, अपने शहर जाने का तो इंतज़ार कर लेती। अजीम अपने सामने हवेली की लड़कियों को देखकर बौखला गया। इसी बौखलाहट में उसका हाथ छत की दीवार पर लगा जहां टांगे गए तीन से चार गमले बयक वक्त शोर के साथ हवेली के बरामदे में जा गिरे।
इसी शोर के एवज़ घर वाले बरामदे में जमा होने लगे। देखते ही देखते पूरी हवेली लाइटों से रोशन हुई। कौन है ऊपर? मैं बोलता हूँ कौन है? मीर अक्सर फ़ौरन सीढ़ियों की जानिब दौड़ा। उसके पीछे सब घर वाले छत पर आए। अजीम जो तकरीबन छत से लटक चुका था, इससे पहले कि छलांग लगाता अक्सर ने हाथ में पकड़ा पत्थर उसके सर पे दे मारा। वो वहीं गिरकर बेहोश हो गया। सभी हवेली वाले छत पर मौजूद थे। आंसा बेगम भी उस मंजर को देखकर शुशदर रह गई। उन्हें ऐसा लगा कि वक्त खुद को दोहरा रहा है, मगर देखना ये था कि इस बार सज़ा किसके मुकद्दर में लिखी जाएगी। वाह, क्या रखवाली की जाती है हवेली की। आज से पच्चीस साल पहले भी कोई हमारी इज्जत पर गंदी निगाह रख के हवेली में घुस आया था और आज फिर दूसरी दफ़ा हवेली में कोई घुस आया है। समीना जवाद मीर ने तंजिया अंदाज में कहा। कौन है ये और तुम लोग इस वक्त छत पर क्या कर रही हो? सत्रह साल अक्सर मीर उन पर धाड़ा। क्या कर रही थी तुम लोग ऊपर? नूरे मैं कुछ पूछ रहा हूँ। अब के आगा साईं ने सख्ती से पूछा। इससे पहले कि हानम कुछ कहती सोनिया बोल उठी। आगा साईं, हानम ऊपर छत पर इस लड़के के साथ थी। मैं और सनम तो सिर्फ टहलने आए थे। क्यों सनम, सोनिया सच कह रही है ना? मीर जवाद साईं ने सनम का बाजू पकड़कर पूछा। सनम तो सोनिया के इल्ज़ाम पर चुप हुई। हाँ सनम बताओ सच, सब घर वालों को सच बताओ। हानम ने पुरसकून लहजे में कहा। हाँ हाँ सनम बताओ ना घर वालों को कि हम ऊपर आए थे और हानम इस लड़के के साथ खड़ी होकर बातें कर रही थी। हानम अदी साईं, सनम ने धीमी आवाज़ में कहा जब उसके दिमाग में सुबह वाला मंजर घूमा जब हानम साहिर के कमरे में गई थी। जी आगा साईं, सोनिया आदि साईं, जी आगा साईं, सोनिया आदि साईं सच कह रही हैं। मेरी तबीयत ख़राब हो रही थी तो सोनिया आदि साईं ने कहा कि हम छत पर चक्कर लगा लेते हैं, मगर जब हम ऊपर आए तो। सनम ने बात अधूरी छोड़ी। हानम को सनम से इतने बड़े झूठ की तवक्को नहीं थी। दादा साईं ये झूठ। हानम अभी आगा मीर हाकिम साईं से कुछ कहती कि मीर जवाद साईं ने इश्तियाल में आकर हानम के मुंह पे थप्पड़ मारा। भारी हाथ के थप्पड़ पर हानम का होंठ फटकर खून रिसने लगा उसमें से। आह, क्यों बोलेगी मेरी बेटी झूठ? तुम ही रह गई हो तने तन्हा दूसरे मुल्क और पता नहीं कौन कौन से गुल खिलाकर वहाँ आई हो। शाइस्ता बेगम फ़ौरन आगे हुई। वो वही शाइस्ता थी जो कल हानम के सदके वारी जा रही थी, आज अपनी बेटी को बचाने की खातिर उसी के खिलाफ हो गई। हानम ने बेयकीनी से अपने दादा साईं को देखा जिन्होंने नज़रें फेर ली थीं उससे। बड़े ताया साईं के थप्पड़ को तो फरामोश कर दिया था, मगर आगा साईं का नज़रें चुराना। हानिम लब भींच कर आगा साईं के सामने आई। अब आप क्या करेंगे आगा साईं? मुझे कत्ल कर देंगे या आंसा फुफ्फो साईं की तरह मुझ पर एहसान करते हुए किसी अजनबी से मेरा निकाह कर देंगे? हानम की भूरी आंखें सुर्ख हुई थी जैसे अभी खून छलका देंगी। अल्लाह अल्लाह, कैसी तरबियत की है तुमने इसकी हाला बेगम, कैसे बेशर्मों की तरह गुनाह करके भी मुंह फाड़ के खड़ी है आगा साईं के सामने। शाइस्ता बेगम ने दोनों हाथों से अपने गाल पीटे। हाला बेगम खामोशी से खड़ी अपनी हानम को देख रही थी। इसलिए नहीं कि उन्हें हानम पर यकीन नहीं था, बल्कि इसलिए कि उन्हें हानम पर पूरा यकीन था कि वो कभी भी खुद पर उस झूठे बोहतान को साबित नहीं होने देगी।
आज के बाद हमें अपना चेहरा मत दिखाना। आगा साईं ने इश्तियाल अंगेज़ लहजे में कहा। क्या मतलब आगा साईं, सिर्फ कता ताल्लुक ही? इसे तो संगसार कर देना चाहिए। शाइस्ता बेगम आगे आई। मीर जावेद साईं की भी आंखों में हकारत थी। संगसार तो आप होंगी शाइस्ता बेगम। हानम की आंखों में चमक आई। शाइस्ता बेगम भी एक पल को डरी। बकवास बंद करो बदजुबान लड़की। इससे पहले कि जवाद मीर दूसरी दफ़ा हानम पर हाथ उठाते, किसी ने उनका हाथ हवा में ही रोक लिया। हानम को हाथ भी मत लगाइएगा मामू साईं, नहीं तो मैं लिहाज नहीं करूँगा। तुम होते कौन हो मुझे रोकने वाले? सारी ज़िंदगी हमारे टुकड़ों पर पलने वाले अब हमारा हाथ रोकोगे? मीर जवाद साईं भड़के और ज़ोर से अपना हाथ झटका। साहिर साईं, हानम इस लड़के के साथ पकड़ी। सोनिया ने आगे होकर साहिर को हानम से बदगुमान करना चाहा। बकवास बंद करो तुम लड़की। साहिर की धाड़ पर वो उछल कर पीछे हुई थी। साहिर हानम के पास आया जिसके होंठ से खून निकल रहा था। साहिर ने अपनी कमीज़ की जेब से टिशू निकाल कर उसे पकड़ाया, फिर आगा साईं के सामने आ खड़ा हुआ। आपको तो बहुत मोहब्बत, बहुत मान था ना अपनी नूरे पर, तो कहाँ गया वो यकीन, वो मान? तुम हमारे घर के मामलों से दूर रहो साहिर साईं, ये ना हो कि हम तुम्हें भी इस हवेली से चलता करें। अब ठहरने का कोई जवाज़ भी नहीं है आगा साईं, साहिर ने गुस्से से कहा। और लड़की, निकलो तुम भी। आगा साईं ने हानम की तरफ इशारा किया। ज़रूर मीर हाकिम साईं, ज़रूर। जब वो उनकी नूरे नहीं रही तो वो कहाँ से उसके दादा साईं रहे थे। मगर मैं जाने से पहले अपनी बेगुनाही ज़रूर साबित करूँगी। वो क्या है ना, दुश्मनों को अभी पता नहीं कि इस बार उनका सामना आंसा बेगम से नहीं बल्कि नूरे हानम से हुआ है। हानम धीरे से चलती छत के दरवाजे की तरफ बनी खिड़की में पड़े अपने फ़ोन को ले आई। सबसे पहले तो बड़े ताया साईं, क्या बात है आपकी गैरत की। हानम जवाद साईं के पास आई। आप शुक्र करें आपकी बेटी को बचा लिया मैंने आज, मैं यहाँ ना होती तो आज ये इल्ज़ाम सनम पर आता। मगर मेरा एक सवाल है, क्या आप ऐसे ही सनम के मुंह पर भी थप्पड़ मारते, उसका भी निकाह इस शख्स से करवा देते या कत्ल वाला ऑप्शन चुनते? हानम ने तंजिया लहजे में कहा। जवाद मीर जिनकी मुट्ठियाँ भिची हुई थी। सनम की रूह एक पल को लरज़ गई। क्यों लगता इल्ज़ाम मेरी बच्ची पर? समीना जवाद भड़की। ताई साईं खुद ही देख लें। हानम ने अपने फ़ोन पर वीडियो चलाई जिसमें छत का मंजर नज़र आ रहा था और वीडियो में नज़र आने वाली कोई और नहीं सोनिया थी जिसके हाथ उस लड़के के हाथों में थे। अभी वो बातें कर ही रहे थे जब सनम ऊपर आई। सोनिया सनम को मनाने की कोशिश में लगी थी, तभी हानम का वहाँ आना हुआ। सनम को अपने चेहरे पर पसीने की बूंदें महसूस हुई। आगा साईं भी बेयकीनी से ये सब देख रहे थे। क्या हुआ ताया साईं, सांप क्यों सूंघ गया? अभी तो आगाही के लम्हे शुरू हुए हैं, अभी तो बहुत कुछ जानना बाकी है आप लोगों को। हानम ने परसों वाली वीडियो चलाई जो उसने शाइस्ता बेगम और आंसा बेगम की छुप कर बनाई थी। हाँ मेरी छोटी, मुझे अच्छे से याद है वो दिन जब तुम रात के पहर छत पर आई थी और मुझे हम्माद के साथ देखकर चीखी थी। मगर क्या ज़रूरत थी चीखने की तुम्हें? चीख मारने।
चीख मारकर फंस गई ना तुम खुद ही। खैर, जितना मैंने कहा है उतना करो। साहिर और सोनिया का रिश्ता तय करने आई हूँ मैं। हानम के लैपटॉप में मौजूद वो वीडियो देखकर सब बेयकीन हुए। पच्चीस साल पहले हुए वाक़ये का सच आज सबके सामने। इस घिनौनी साजिश के पीछे का मुजरिम खुद अपने मुंह से अपने गुनाह का एतराफ़ करते हुए दिख रहा था। शाइस्ता बेगम आंखें फाड़े अपनी और आंसा कल की गुफ्तगू की वीडियो देख रही थी। ये ये झूठ है, ये सब। अभी उनके अल्फाज पूरे भी नहीं हुए थे कि उनके मुंह पे थप्पड़ पड़ा। अशरफ साईं, आप? हाँ मैं। अच्छा ही हुआ तुम्हारी सच्चाई मेरे सामने आ गई। कितनी मक्कार औरत निकली तुम शाइस्ता। मुझे लगा तुम्हें सिर्फ दौलत की लालच रही है, मगर फिर भी सारी ज़िंदगी तुम्हारे साथ सिर्फ अपने बच्चों की खातिर गुजार दी, मगर तुम इस हद तक गिर जाओगी। अबरार ने भी बेयकीनी से अपनी माँ का ये रूप देखा। आंसा, आगा साईं की तकलीफ से भरपूर आवाज़ निकली। आंसा बेगम ने अपने आंसू साफ किए। आज वो सुर्ख हो रही थी। तो आज कैसे आंसू? मैं खुश हूँ आगा साईं, मैं बहुत खुश हूँ। मैं आज सुरखरू हो गई। आप लोगों ने तो मुझे दर बदर कर दिया, मगर मेरे अल्लाह ने मेरा साथ नहीं छोड़ा। जब मेरे अपने मुझ पर यकीन नहीं कर पाए तो मेरी मोरे, मेरे खान बाबा ने मुझ पर यकीन किया। हम्माद खान ने मुझे इज्जत दी। मैंने अपनी ज़िंदगी के हसीन चार साल उनकी संगत में गुजारे और वो चार साल और मेरा बेटा ही मेरी ज़िंदगी के कुल असासे हैं। और आज मेरी हानम ने मुझ पर से सारे इल्ज़ामात हटाकर मुझे सुरखरू कर दिया। अब बस एक ही दुआ है, कभी ज़िंदगी में आप लोगों का चेहरा ना देखूं, मुझे मौत आ जाए और मैं अपने शोहर के पास चली जाऊं। मोरे, साहिर ने तड़प कर उन्हें देखा। शाइस्ता बेगम ने गुस्से से पागल होते आंसा बेगम को धक्का दिया। इससे पहले कि वो सीढ़ियों की जानिब गिरती किसी ने उन्हें थाम लिया। शाइस्ता बेगम ने गुस्से से पागल होते आंसा बेगम को धक्का दिया। इससे पहले कि वो सीढ़ियों की जानिब गिरती किसी ने उन्हें थामा था। वो सुरमई आंखें, आंसा कैसे भूल सकती थी उन्हें। वो सब कुछ भुलाए उन आंखों में देख रही थी जब हम्माद खान ने उन्हें सहारा देकर अपने साथ खड़ा किया। जहां बाकी घर वाले हम्माद को देखकर हैरत में डूब गए, वहीं आंसा बेगम बेयकीन आंखों से हम्माद खान को टिकटिकी बांधे देख रही थी। मुझे अफसोस है आप लोगों पर जो आंखें होने के बावजूद अंधे रहे। बस मेरा बेटा और मेरी बीवी अब एक लम्हा भी इस हवेली में नहीं रहेंगे। चले आंसा हम्माद खान। हम्माद खान ने पूरे हक के साथ आंसा बेगम का हाथ थामा, जिन्होंने बगैर किसी मज़ाहमत के अपना हाथ उन्हें थमा दिया। बरसों पहले आपने हमसे सारे रिश्ते तोड़कर हमें यहाँ से निकाल दिया था। आज मैं कहता हूँ मेरी बीवी और बेटे का इस हवेली और इन हवेली वालों से कोई ताल्लुक़ नहीं। चलें साहिर साईं, आगा साईं ने उसे पुकारा। साहिर हम्माद खान आगा साईं तसीह कर लें। हम्माद खान ने एक हाथ आंसा बेगम का थामा और दूसरा हाथ साहिर का। हानम धीरे से कदम उठाती आगा साईं के सामने आई। मैंने सुना था मीर हाकिम साईं कि मेरी तरह आंसा हाकिम आपकी लाडली बेटी थी, मगर अपनी लाडलियों को मोहब्बत देने के साथ साथ चंद मोहरे एतबार की भी दिया करें।
अगर उन्हें ये एतबार की मोहर थमा देते तो आज आप शर्मिंदा ना होते। खैर, अब जाना तो है ही। मैंने अपने शोहर के साथ। शोहर? एक और झटका था। आज शायद आगही का दिन था हवेली वालों के लिए। लम्हा ब लम्हा एक नया राज खुलता जा रहा था। हानम ने एक नज़र हाला बेगम को देखा, जिन्होंने मुस्कुराकर हानम को अपनी रजामंदी का इंदिया दिया। कहाँ जा रहे हैं साहिर साईं, मुझे छोड़कर? क्या इसलिए निकाह किया था मेरे साथ? निकाह? हानम की आवाज़ पर साहिर के बढ़ते कदम थमे। बेसाख्ता उसकी नज़र हाला बेगम पर गई। उन्होंने असबात में सर हिलाया। साहिर खान ने भी बिना देर किए अपना हाथ हानम के लिए फैला दिया। हानम सनम के कंधे को टिक करती उसके पास से गुजरती साहिर का हाथ थाम कर निकल गई। वो चारों वहां से होते हवेली से बाहर निकल गए, कभी ना वापस आने का अहद करते हुए। नूरे आगा साईं के कदम लड़खड़ाए। शाइस्ता बेगम जो उनके पास ही खड़ी थी उन्हें थामने के लिए आगे हुई। दूर रहो मुझसे, अपना हाथ भी ना लगाना मुझे। आगा साईं उनका हाथ झटक गए। सभी अपनी जगह शर्मिंदा थे। सनम को बाका सनम तो बाकायदा कांपने लगी थी, जिसकी खातिर उसने इतने गुनाह किए, हानम पर बोहतान लगाए, वो तो उसका था ही नहीं। वो चारों खान विला में दाखिल हुए। आंसा बेगम इतने सालों बाद खान विला को देखकर रो पड़ी। उन्हें अपनी ज़िंदगी के वो खूबसूरत साल याद आए जो उन्होंने खान विला में गुजारे थे। वो आखिरी दिन भी जब साहिर की सालगिरह का फंक्शन था। यार अंसा, आप इस तरह रोएंगी तो मुझे तकलीफ़ होगी। हम्माद खान ने उनके आंसू साफ किए। खान साईं, मूरे और खान बाबा। एक बार फिर उनकी आंखें छलकने लगी। हम्माद खान ने उनके पास बैठकर उन्हें सहारा दिया। साहिर और हानम दूसरे पोर्शन में जा चुके थे। दोनों ने एक दूसरे का हाथ थामा हुआ था। ऊपर आकर हानम ने गुस्से से अपना हाथ छुड़वा लिया। क्या हुआ? साहिर उसका गुस्सा करने पर चौंक गया और उसका हाथ पकड़ लिया। मुझे भूल गए थे उधर उधर अकेला ही छोड़कर आ रहे थे, अब क्यों हाथ थाम रहे हैं? छोड़े मेरा हाथ। हानम ने नथने फुलाकर शिकवा कुना लहजे में कहा। पहली बात तो मैं कैसे भुला सकता हूँ, और दूसरी बात यह हाथ छोड़ने के लिए थोड़े ही थामा है। फिर भी मैं आवाज़ ना देती तो आप तो चले ही गए थे ना। लहजे में अभी भी खफगी थी। मुझे लगा इस सिचुएशन में मुझे लगा था कि इस सिचुएशन में तुम्हें साथ लेकर जाना ठीक नहीं, और हाला मुमानी साईं भी तो उधर ही थी। देखें साहिर साईं, मैंने आपको पहले ही कहा था मैं अपने रिश्तों को लेकर बहुत पोजेसिव हूँ और आपके साथ जुड़े रिश्ते को भी कबूल कर चुकी हूँ। और रही मामा साईं की बात, उन्हें तो मैं उस हवेली में हरगिज़ नहीं रहने दूंगी वहाँ पर। इंशाअल्लाह मुमानी इंशाअल्लाह मुमानी साईं को भी हम इधर ही ले आएंगे। वैसे आज तुमने जिस अक्लमंदी के साथ खुद के साथ साथ मोरे के ऊपर से सारे इल्ज़ाम झूठे साबित किए हैं, मैं सारी ज़िंदगी तुम्हारा एहसान मंद रहूँगा। साहिर ने उसके दोनों हाथ थामे। मगर साहिर साईं, मेरे सबूत दिखाने से पहले ही आपने मेरा साथ दिया और मुझसे कोई सवाल नहीं किया था। आपको मुझ पर यकीन था ना? हानिम ने कब से अपने दिल में पलते सवाल को लबों के रास्ते आज़ाद किया। जब तुम मेरी हर बात पर बग़ैर किसी उज़र के।
आमीन कह देती हो, तो मेरा तो मामला ही अलग था। मेरे नज़दीक मोहब्बत में एतबार ही पहली शर्त है। हानम चौंक गई। अगर वो निकाह का लफ्ज़ इस्तेमाल करता कि निकाह जैसे रिश्ते में एतबार ज़रूरी है तो वो इतना ना चौंकती, मगर उसने मोहब्बत का लफ्ज़ इस्तेमाल किया था। हानम का दिल ज़ोर से धड़का। ये एहसास तो नया था। क्या हुआ, तुम ठीक हो? साहिर ने उसे मबहूत होते देखने पर मुखातिब किया। तुम नहीं साहिर साईं, तुम नहीं साहिर साईं, नूरे हानम, अल्लाह साईं का वास्ता है, मेरा नाम नूरे हानम साहिर मीर है। तुम नहीं साहिर साईं, नूरे हानिम, अल्लाह साईं का वास्ता है, मेरा नाम नूरे हानम साहिर मीर है। साहिर शाहिद उसने लाशऊरी तौर पर लगा दिया, फिर ज़ुबान दबा गई। उसके नाम के साथ अपने नाम का इजाफ़ा साहिर को सरशार कर गया। एक गहरी मुस्कुराहट उसके मूँछों तले उनाबी लबों पर आई। तुम जानना चाहोगी मैं तुम्हें तुम्हारे नाम से क्यों नहीं पुकारता? हम्म, बता ही दीजिए आज, बता ही दीजिए आज। हानिम ने अपने दोनों हाथ अपनी कमर पर रखते हुए कहा, इसलिए कि तुम्हें नूरे साहिर कहना चाहता था। मैंने कभी नहीं सोचा था कि मुझ जैसे गुनाहगार पर भी अल्लाह इतना मेहरबान होगा कि मेरी ये ख्वाहिश पूरी हो जाएगी। हानम उसके लहजे में ही खो गई। मगर आज मैं पूरा हक रखता हूँ तुम्हें नूरे साहिर कहने का। साहिर ने एक बार फिर उसके हाथ थाम लिए। हानम के चेहरे पर बेशुमार रंग बिखरे। वो वो साहिर शाही, शायद वो पहली दफ़ा साहिर के सामने कंफ्यूज हो रही थी। साहिर साईं, आपने बताया नहीं कि हम्माद अंकल साईं यहाँ कैसे, मतलब वो तो।